बीएड डिग्री धारक प्राथमिक शिक्षकों को Patna High Court से तगड़ा झटका लगा है। हाई कोर्ट ने बिहार प्राथमिक शिक्षा पद पर पिछले दो सालों से नियुक्त बीएड डिग्री धारक नियोजित शिक्षकों को हटाने का फैसला ले लिया है। बता दें कि कोर्ट के इस फैसले से अब लगभग बाईस हजार शिक्षकों को सेवामुक्त किया जाएगा, जो पिछले दो सालों से नियोजित शिक्षकों के रूप में सेवाएं दे रहे थे। बता दें कि 2022 में छठे चरण में बयालीस हजार नियोजित शिक्षक बहाल हुए थे, जिसमें से एक से पाँच वर्ग तक के लिए बाईस हजार नियोजित शिक्षक बहाल किए गए थे। इसके पहले 2 दिसंबर को हाई कोर्ट ने बीएड शिक्षकों के मामले में फैसला सुरक्षित रख लिया था और अब जाकर के कोर्ट ने इस पर फैसला सुना दिया है और बाईस हजार प्राथमिक शिक्षकों पर गाज गिर गई है। बता दें कि Patna High Court ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आलोक में ये स्पष्ट किया है कि राज्य में प्राथमिक वर्गों में बीएड डिग्री धारक शिक्षकों के रूप में नियुक्त नहीं होंगे। वहीं चीफ जस्टिस केवी चंद्रन और जस्टिस राजीव रॉय की खंडपीठ ने ललन कुमार और अन्य द्वारा बड़ी संख्या में दायर याचिकाओं पर सुनवाई की है। कोर्ट ने ये स्पष्ट किया है कि प्राथमिक कक्षाओं में डीएलएड डिग्री प्राप्त शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। इतना ही नहीं, कोर्ट ने कहा है कि रिट याचिकाओं को इस निष्कर्ष से स्वीकार करना होगा। एनसीटीई द्वारा जारी 28 छः 2018 की अधिसूचना अब लागू नहीं है। बीएड उम्मीदवारों को प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र नहीं माना जा सकता है। कोर्ट ने कहा है कि जो नियुक्तियां की गई हैं उन पर नए सिरे से काम करना होगा। मूल के अनुरूप ही योग्य उम्मीदवारों की नियुक्ति की जाएगी। बता दें कि जिस तरीके से लगातार अभी नियुक्तियां की जा रही है और ऐसे में जहां इन शिक्षकों को निलंबित किया है, तो फिर क्या अब फैसला बदलेगा? Bureau report, news PR live, Patna.